Hello student, I am Ankita Sahu, your teacher. तो आपका हान डायनेस्टी चल रहा था, तो हान डायनेस्टी वैसे ही दीर्घकाल तक चलने वाला राजवंश था। जैसे आपको मैंने चाओ डायनेस्टी के बारे में बताया था कि वो दीर्घकाल तक चलने वाला शासनकाल था, वैसे ही आपका हान काल भी है। तो हान काल की मैंने लगभग तीन चार वीडियोस भेज दी हैं और अभी आपको आगे और भी चीज़ें इसमें पढ़ने को मिलेंगी, तो आपका छह राजवंश स्टार्ट हो जाएगा। तो लाख चित्रण के बारे में देखते हैं। हान डायनेस्टी में लाख चित्रण भी प्राप्त हुए हैं। इसके पहले मैं आपको बता चुकी हूँ कि लाख क्या चीज़ है। तो लाख चित्रों के जानने से पहले कि कैसे बनते थे, उसके पहले हम लोग देखते हैं थोड़ा सा लास्ट वीडियो के बारे में कि क्या मैंने आप लोग को बताया था लास्ट वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने बताया था कि हान डायनेस्टी में जो है रीति रिवाजों के अनुसार एक चित्र मिला हुआ है, अंत्येष्टि संस्कार से संबंधित भोज, ये इनका विषय था चित्रण का। तो इसमें दिखाया हुआ है कि एक तिमंजलि मीनार के नीचे मनोरंजन चल रहा है, लोग भोजन कर रहे हैं और जादूगर नर्त नर्तक करतब दिखा रहे हैं। तो ऐसा चित्र, ये जो अंत्येष्टि संस्कार से संबंधित भोज चित्र बना हुआ है, उसमें ऐसा दिखाया गया है। तो आगे देखते हैं कि इसमें क्या है। इस युग में प्राचीन विषयों के अतिरिक्त लोक जीवन, कन्फ्यूशस के सिद्धांत तथा लोक कथाओं का भी चित्रण हुआ है। तो इसमें कन्फ्यूशस के जो सिद्धांत थे वो पहले भी बता चुकी हूँ आपको कि जो कन्फ्यूशस के सिद्धांत मौखिक रूप थे उन सभी का चित्रण इसमें किया हुआ है। तो इसमें लोक कथाओं का और प्राचीन विषयों का भी चित्रण हुआ है। और इस स्थान में जो कलाकार का स्थानगत विस्तार था, जो बहुत बारीकी से समझा गया था, उसका एक एग्जाम्पल, उसका एक प्रमाण जो है वो बोस्टन संग्रहालय अमेरिका में सुरक्षित है, जिसमें मकबरे के चित्र शिलाएँ मिलते हैं। तो इनके जो चित्रकार थे हान डायनेस्टी के, वो इतनी बारीकी से चित्रण करते थे, तो उसी का प्रमाण कह रहे हैं कि अमेरिका के बोस्टन संग्रहालय में अभी तक वो सुरक्षित है। तो हम देख सकते हैं कि कैसे वो बारीकियों को समझकर कलाकार चित्रण करता था। इस चौहान प्रांत लाख के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध था। तो इस चौहान जो प्रांत है वो लाख के लिए बहुत प्रसिद्ध था। और प्राचीन कांस्य की कला की अनुकृति की गई है, किंतु रेख, इनकी रेखाओं में घुमावदार लपटदार बनने लगे हैं। ये लपटदार आकृतियां कहीं मेघ कहीं पर्वत बन जाती हैं। यथार्थ दृश्यांकन का कोई प्रयत्न नहीं है। अब देखिए यहाँ पे जो अनुकृति की गई है, जो कॉपी की गई है, वो कैसे की गई है, कांस्य कला की की गई है। कांस्य कलाओं के बारे में आपको बताया था कि कैसे इनके कांस्य के पात्रों पे जो चित्रण करते थे उन्हीं से इन्होंने कॉपी करके चित्रण बनाया हुआ है। तो इनकी जो रेखाएं थी, बताया था आपको कैसे घुमावदार ये बनाते थे, लपटदार टी आकार की कुछ होती थी, तो वैसे ही इन्होंने चित्रण भी किया हुआ है। तो ये रेखाएं जो है घुमावदार लपटदार बनाते थे और आकृतियां कहीं मेघ कहीं मर पर्वत बन जाती थी। तो इनका जो है यथार्थ दृश्यांकन का कोई प्रयत्न नहीं था, मतलब इनका जो है रियलिस्टिक जो लैंडस्केप बनाते हैं इनका कोई मतलब नहीं था रियलिस्टिक दृश्यांकन का।
इनका इनकी जो रेखाएँ थी वो घुमावदार बनाई जाती थी, तो जिससे उनमें जो है कृत्रिम रूप सामने आता था। तो कलाकार ने वस्तुओं के आकारों के मूल तत्व लेकर जिन प्रवाहपूर्ण रेखाओं का विकास किया है, उनसे वह सहज रूप से ही मेघों, लहरों तथा पर्वतों की रचना करते हैं। देखिए, कलाकार क्या करते थे यहाँ पे, वस्तुओं के आकार से ही सभी चीज़ें बनाते थे। जैसे वस्तुओं, वस्तु होती है वैसे ही, जैसे इनकी लिपियाँ भी बताई थी आपको कि वो वस्तुओं के आधार पर थी, तो वैसे ही वस्तुओं के आधार पर इन्होंने मेघ, लहरों और पर्वतों की भी रचना की है, जो देखने में कृत्रिम लगते हैं, यथार्थवादी मतलब रियलिस्टिक नहीं लगते हैं। यद्यपि हान युग में कागज का भी आविष्कार हो चुका था, लेकिन जो है यहाँ पे फिर भी रेशम के पट्टों पर चित्रण किया जाता था और इनके बीच बीच में पाठ सामग्री लिख दी जाती थी। जैसा कि आपने जब चीनी चित्रण देखा होगा तो उसमें ये लोग चित्रों के साथ साथ लेख भी लिखते हैं। तो कांस्य पात्रों पर काल्पनिक पर्वतीय दृश्य दिखाए गए हैं, जहाँ परिया परियाँ निवास करती हैं। वनों में वृक्ष, आखेटक और पशु अंकित किए गए हैं। नीचे समुद्र की लहरें और ऊपर पर्वत शिखरों में उठता हुआ मेघाकार धुआँ भी दिखाया गया है। तो ऐसा यहाँ पे कांस्य पात्रों पर चित्रण किया हुआ है कि जिसमें काल्पनिक चीज़ें दिखाई गई हैं, मतलब इमेजिन करके उन्होंने पर्वत के शिखर, समुद्र की लहरें और मेघ, जो मेघ बनाए हैं वो धुआँ की तरह उड़ते दिखाई दिए गए हैं। तो यहाँ पे जो है हान काल में दर्पणों के पृष्ठभूमि पर भी आकृतियाँ बनाई गई हैं, जो पांच तत्वों के अनुसार मानी जाती हैं। उनका प्रतीक बताया था आपको कि ये जो है ये पांच तत्वों में विश्वास करते थे। कौन कौन सी थी? जल, अग्नि, धातु, काष्ठ और पृथ्वी, ये पांच इनके तत्व थे। तो हानकालीन जेड की आकृतियाँ भी बहुत सुंदर हैं। इनमें छोटी छोटी मानव आकृतियाँ और पशु त्रियामी गढ़नशील युक्त बने हुए हैं। तो जेड आपको पता ही है कि क्या है, पहले भी बताया है आपको चाउ डायनेस्टी में, शांग डायनेस्टी में। तो जेड जो है वो स्टील से भी कठोर पत्थर होता है, रवेदार पत्थर, और ये देखने में पारदर्शी लगता है, सफ़ेद कलर का अधिकतम होता है। इससे जो है ज्वेलरी भी बनाई जाती है। सब कुछ बता चुकी हूँ आपको जेड के बारे में। तो ये जो यहाँ पे जेड के पात्र मिले हुए हैं वो बहुत सुंदर हैं और उन पर क्या बनी हुई है, छोटी-छोटी मानव आकृतियाँ बनी हुई हैं और जो पशु बने हुए हैं वो त्रिआयामी मतलब थ्री डी में यहाँ पे पशु बनाए गए हैं। इस युग के रेशमी परिधान भी बहुत सुंदर बनाए गए हैं, बुनाई की गई है उन पे और डिज़ाइन भी किए गए हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मैंने बताया था। और इनके अतिरिक्त जो है मिट्टी के लघु आकार के खिलौने भी बने हुए हैं, जिनमें पशु पक्षी और भवन आदि की आकृतियाँ बनी हुई हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मैंने लास्ट वीडियो में बता दी थी। अब देखते हैं लाख चित्रण क्या है। चीन में लाख चित्रण के प्राचीन उदाहरण चाउ काल के हैं। इसमें दीवारों पर लाख में रंग मिलाकर चित्रांकन किया गया है। हान युग में लाख चित्रण का उद्योग बहुत विकसित हुआ और अनेक केंद्रों का पता चलता है। अब देखिए जो लाख चित्रण है, आपको जब मैं चाउ डायनेस्टी पढ़ा रही थी तभी लाख के बारे में आपको समझाया था कि लाख क्या होता है। तो अपने भारत में जो है वो छत्तीसगढ़ और झारखंड की तरफ लाख का उद्योग होता है। तो ये जो है लाख जो है वो चाउ के टाइम से ही पता चलता है, इनके चित्रों का चित्रांकन मिले हुए हैं।
दीवारों पर जो चित्रण किए गए हैं तो रंगों में लाख मिलाकर किए गए हैं। हान युग में भी जो है लाख चित्रण का उद्योग बहुत विकसित हुआ और इसके अनेक केंद्रों का पता चलता है जहाँ जहाँ पे ये उद्योग या इनका विकास होता था। किसका? लाख का। लाख साधारणतः पेड़ का रेजिन या गोंद होता है, किंतु चीन में चित्रण के लिए एक विशेष जाति के वृक्ष का रस प्रयोग किया जाता था। कुछ समय तक हवा में रखने पर यह और गाढ़ा और भारी हो जाता है तथा इसका तार बंधने लगता है। अब देखिए लाख जो है बताया था आपको पहले भी कि ये पेड़ में होता है, पहले भी आपको बता चुकी हूँ ये चीज़ें। तो पेड़ में होता है और ये रेजिन या गोंद की तरह होता है। तो ये जो है चीन में चित्रण के लिए एक विशेष प्रकार का रस भी होता है, एक विशेष प्रकार का वृक्ष है जिससे रस प्राप्त होता है, तो उसका भी प्रयोग ये लोग करते थे जो लाख की तरह ही होता था। तो कुछ समय तक इसको हवा में रखने पर क्या हो जाता है, गाढ़ा हो जाता है और भारीपन हो जाता है। फिर इसमें तार बंधने लगते हैं। तार बंधने का मतलब जैसे आप चाशनी में देखते हो कि तार बंधने लगते हैं, अगर उसको रख दो थोड़ी देर चाशनी को तो कैसे वो गाढ़ी हो जाती है, तो उसमें तार बंधने लगता है। तो वैसे ही इसमें तार बंधने लगता था। कई बार इस मिश्रण को कपड़े में छानने के बाद धीमी आंच पर गाढ़ा कर करते हैं और शीशी में बंद कर रख लेते हैं। आवश्यकता पड़ने पर इसी में रंग मिलाकर प्रयोग किया जाता है। तो इस मिश्रण को क्या करते हैं, कपड़े से छान लेते हैं और इसको धीमी आंच पर गाढ़ा कर लेते हैं। मतलब इसको जो है आंच पर पका के थोड़ा सा गाढ़ा किया जाता है और इसको शीशी में बंद करके ये लोग रख लेते हैं। जब भी इनको आवश्यकता पड़ती थी ये रंग में मिलाकर प्रयोग करते थे इसका। क्यों? क्योंकि ये गाढ़ा होता था और काफ़ी समय तक टिकाऊ होता था, तो इसीलिए इसका प्रयोग करते थे रंगों में मिलाकर चित्रण के लिए। लाख में जो अवरोधक गुण है तथा अतः जिन उपकरणों पर लाख से चित्रण किया गया है वे आज भी पूरी तरह सुरक्षित हैं। ऐसा लगता है मानो उन पर अभी कुछ ही दिन पूर्व चित्रकारी की गई है। अब देखिए लाख कैसा होता है, जल अवरोधक, मतलब ये जल को सोख लेता है। अब जब इसमें जल नहीं होता है तो वो चित्रण बहुत समय तक टिकते हैं। तो यही कह रहे हैं कि और जैसे आप वाटर कलर का भी काम करते हो जल से, तो जो पेपर होता है वो क्या करता है, जल को सोख लेता है। तो लाख में ऑलरेडी वो चीज़ें होती हैं कि वो जल अवरोधक होता है, मतलब उनको सोख लेता है, अवरुद्ध कर देता है उसको। और जिन उपकरणों से लाख से चित्रण किया गया है वो आज भी वैसे के वैसे ही हैं, सुरक्षित हैं। तो उनको देख के ऐसा लगता है कि आज ही बने हों, इतना मतलब उसमें चमक रहती है उन चीज़ों में। तो ऐसे लाख के चित्रण किए गए हैं। 1345 ईस्वी में इब्न बतूता केटन आया था यहाँ, जहाँ उसने भारतीय तथा फारस बाजारों के लिए बनाए जाने वाले लाख के उपकरणों की प्रशंसा की थी। सत्रहवीं व अठारहवीं सदी के इसका सदी में इसका प्रचुर मात्रा में यूरोप को भी निर्यात होने लगा था।
अब देखिए इब्न बतूता का आपने नाम सुना ही होगा, है ना, ये दार्शनिक था। तो 1345 में इब्न बतूता केंटन आया था, जहां उसने भारतीय तथा फारस बाजारों के लिए बनाए जाने वाले लाख के उपकरणों की प्रशंसा की थी। अब देखिए इसने कहाँ की प्रशंसा की थी, जो भारत और फारस के बाजारों में जो उपकरण जाते थे लाख के बने हुए उनके। तो हम आपको पता है हमारे यहाँ पे जो है वो लाख की अधिकतर चूड़ियाँ बनती हैं, कंगन बनते हैं, तो उनकी इसने प्रशंसा की थी। किसने? इब्न बतूता। और सत्रहवीं व अठारहवीं शताब्दी में इसकी जो प्रचुर मात्रा में निर्यात हुआ था वो कहाँ को हुआ था? यूरोप से होने लग गया था। तो जो ये लाख है वो यूरोप को भी जाने लग गया था। हान युग में लाख चित्रण लकड़ी के उपकरणों पर, सूती कपड़े पर, रेशम रेशमी पर तथा चमड़े की वस्तुओं पर किया गया है। तो हान में देखिए, हान का हान युग में जो लाख का प्रयोग हुआ है वो किस पर हुआ है? इसका लाख का यूज़ करके रंगों में जो चित्रण हुआ है वो लकड़ी के उपकरणों पर हुआ है, सूती कपड़ों पर हुआ है और रेशमी कपड़ों पर हुआ है तथा चमड़े की बनी हुई वस्तुओं पर भी हुआ है लाख का चित्रण। वृक्षों की छाल से बने अत्यंत उपकरणों को भी लाख की परत चढ़ाकर सुरक्षित रखा जाता रखा गया है। सरकंडों तथा बांस से बनी वस्तुओं को भी लाख से अलंकृत किया जाता था। अब देखिए जो वृक्षों की छाल होती थी उससे भी बहुत सारे उपकरण बनते थे, तो उन पर ये लोग लाख चढ़ा देते थे, तो क्या होता था, वो बहुत दिन तक खराब नहीं होती थी छाल, तो उसको सुरक्षित रखते थे लाख चढ़ा के उसके ऊपर। और सरकंडों और बांस की जो बनी हुई वस्तुएं होती थी, जैसे कि आप देखते हैं सरकंडों और बांस से पेन स्टैंड और ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, तो उन पर भी ये लाख से अलंकरण अलंकरण करते थे उन वस्तुओं पर भी। हान पूर्व युग में कांस्य से अलंकरण में भी लाख का प्रयोग हुआ था। चाओ युग में लाख चित्रण इतना अच्छा और विकसित था कि उसे परवर्ती चीनी चित्रकला का पूर्वज माना जाता है। तो हान युग में भी जो कांस्य पर अलंकरण हुआ है उसमें भी कांस्य में भी जो है वो लाख का प्रयोग किया गया है। और चाओ युग में जैसा कि मैंने अभी बताया कि लाख का प्रयोग सबसे पहले दिखाया जाता है, तो चाओ युग में इसका चित्रण बहुत ही विकसित हुआ था और इसीलिए उसको जो है चित्रकला में, चीनी चित्रकला में उसको पूर्वज माना गया है। किसको? चाओ डायनेस्टी में लाख चित्रण को। तो ये आगे जाके जो है विकसित और हुआ, कब हुआ? हान डायनेस्टी में हुआ। क्या हुआ? लाख चित्रण। लकड़ी पर चित्रण के पूर्व लाख में बारीक राख, हड्डी की राख मिलाकर लगाते थे। इस प्रकार के अस्तर तीन बार लगाए जाते थे। तत्पश्चात चित्रांकन किया जाता था। अब देखिए लकड़ी पर चित्रण के पूर्व, तो लकड़ी पर सबसे पहले क्या करते हैं? चित्रण करते थे वो लोग। उसके बाद लाख में बारीक राख मिलाते थे। अब ये राख किसकी होती थी? हड्डी की राख होती थी। तो इसको मिलाकर ये लोग इस प्रकार का तीन बार इस पे अस्तर या फिर लेयर कह सकते हो आप, उस पे लगाते थे। उसके बाद इन पे जो है चित्रकारी करते थे। अब आगे देखते हैं इसमें।
कुछ ऐसे हल्के और मूल्यवान पात्र भी मिले हैं जिनमें केवल सूती कपड़े को ही पात्र का आकार देकर लाख से सुरक्षित एवं चित्रित किया गया है। तो देखिए, इसमें कुछ पात्र ऐसे मिले हैं जो बहुत हल्के हैं और मूल्यवान हैं, मतलब काफ़ी महँगे भी हैं और काफ़ी अच्छे भी हैं और हल्के भी हैं। तो कैसे बनते थे? जिनमें केवल सूती कपड़ों को ही पात्र का आकार देकर, सूती कपड़े से किसी भी पात्र का आकार दे देते थे। फिर क्या करते थे, उसमें लाख की लेयर चढ़ा देते थे, जिससे वो जो है हार्ड हो जाता था और उनके प्रयोग में आता था और उसी से लाख से वो सुरक्षित भी रहता था। चित्र में, चित्रण में लाख के कई स्तर चढ़ाए जाते थे और जब एक बार से तूलिका स्पर्शों का रंग सूख जाता था तभी दोबारा कार्य किया जाता था। अब जो चित्रण होते थे, चाहे वो लकड़ी के चीज़ों पे होते हों, तो लाख ना ये थोड़ा शाइनिंग देता है चीज़ों में अगर लगा दो तो। तो चित्रण करते टाइम क्या करते थे, लाख के कई स्तर ये लोग चढ़ाए जाते थे। तो इसमें तीन स्तर को बताया गया है लगभग। तो कई स्तर इस पर चढ़ाए जाते थे और जब एक बार उसमें जो है तूलिका स्पर्श से लगाया जाता था लाख, जब ये सूख जाता था तभी उस पर दोबारा कार्य करते थे। चित्रण के पश्चात सूखने के लिए पात्र को भूमि में गड्ढा खोद कर रखा जाता था, जहां वह कड़ा और चमकदार हो जाता था। देखिए, जब ये लाख से चित्रण कर देते थे तो उस बताया मैंने अभी आपको, जब तक सूखता नहीं था तब तक दोबारा नहीं करते थे उस पर काम। तो उसको सुखाने के लिए क्या करते थे, भूमि में गड्ढा खोद कर रख देते थे और ये जब तक कड़ा नहीं हो जाता था और चमकदार नहीं हो जाता था तब तक इसमें दोबारा चित्रकारी नहीं करते थे। लाख में मुख्य रूप से दो रंग मिलाए जाते थे, काला और लाल। देखिए, काला में काजल मिलाया जाता था और लाल के लिए सिंदूर अथवा केसर मिलाया जाता था। तो दो रंगों का प्रयोग सबसे ज़्यादा होता था। तो काले के लिए क्या मिलाते थे, लाख में काजल मिलाते थे और लाल के लिए सिंदूर या केसर मिलाते थे। तो इन दो रंगों का सबसे ज़्यादा मुख्य रूप से उपयोग हुआ है, लाल और काला। आरंभ में पात्रों की भीतरी और बाहरी दोनों दीवारें काली रंगी जाती थी, बाद में भीतरी दीवार लाल रंगी जाने लगी। अन्य रंगों में पीले, हल्के नीले, हरे मटमैला, सुनहरे का भी प्रयोग हुआ है। तो देखिए, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ये क्या करते थे, जो बाहरी और भीतरी दीवार होती ही किसकी, पात्रों की, उनको जो है ये लोग किससे रंगते थे, काले रंग से रंगते थे। लेकिन ये आरंभ में होता था। फिर बाद में क्या होने लगा, भीतरी दीवार इनकी लाल से रंगी जाने लगी और बाहरी काली से, और इनके साथ साथ काली और लाल के साथ साथ ही अन्य रंगों का भी प्रयोग हुआ है। तो जिसमें कौन कौन से रंग थे, पीले, हल्के नीले, हरे मटमैले और सुनहले रंग का भी प्रयोग करते थे ये लोग पात्रों में लाख चित्रण के लिए।
अब देखिए, हान युग सर्वाधिक मूल्यवान लाख चित्रित पात्र का कांस्य से चांदी सोना के चढ़ाव आदि से युक्त हैं। तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा जो मूल्यवान हैं, जो सबसे ज़्यादा इसमें कॉस्टली महंगे हैं, तो लाख से चित्रित पात्र हैं जिन पे कांस्य चांदी और सोना के चढ़ाव आदि से युक्त है। इन पे जो है एक लेयर चढ़ाते थे लाख के चीज़ों पे, तो वो किसकी चढ़ाते थे? कांस्य की, ब्रोंज की और सिल्वर की और गोल्ड की। तो इसीलिए वो सबसे ज़्यादा मूल्यवान युक्त बन जाते थे। तो इस प्रकार यहाँ पे लाख का चित्रण बताया गया है। अभी आपका और बाकी रह गया है हान डायनेस्टी, तो वो हम अभी नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी चीज़ें नहीं समझ में आई हो तो मुझे मैसेज करें या फिर जूम मीटिंग में मेरे साथ डिस्कस करें। Thank you.